नमस्कार, आप देख रहे हैं rewari update और आज 24 मई का कोरोना बुलेटिन जिला प्रशासन ने जारी कर दिया है, जिसमें ये कहा गया है कि अभी तक ज़िले में तेईस सौ सत्तानवे सैंपल्स लिए गए हैं, जिनमें से 50 सैंपल्स की रिपोर्ट आना अभी बाकी है। साथ ही ये बताया गया है जिला प्रशासन की तरफ से कि अभी तक ज़िले में 16 जो पॉजिटिव केस हैं वो सामने अभी तक आ चुके हैं, जिनमें से एक जो सेक्टर चार की महिला थी वो ठीक हो गई है और वापस अपने घर लौट आई है। फिलहाल 15 एक्टिव केस है जिनका इलाज अलग-अलग अस्पतालों में चल रहा है। साथ ही जो नए जो केस आए हैं, बीती रात बीकानेर गांव से एक व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव आया था, जिसके बाद जो संख्या थी वो 12 हो गई थी और सुबह 11 बजे एक रिपोर्ट और आई जिसमें 4 पॉजिटिव केस और सामने आए और यानी ये संख्या बढ़कर 16 हो गई और अकेले बीकानेर गांव से ही 5 नए मामले सामने आए हैं। दोपहर 12 बजे के बाद से ही जिला प्रशासन ने गांव गंगाई और बीकानेर दोनों को पूरी तरह से सील कर दिया और लोगों को हिदायतें दी कि घरों के अंदर रहे, किसी भी तरह की उनको दिक्कत नहीं आने दी जाएगी। और साथ ही जिला प्रशासन बार बार लोगों से अपील भी कर रहा है कि 10 वर्ष से कम उम्र के बच्चे और पैंसठ वर्ष से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग घरों के अंदर रहे, बाहर ना निकले, क्योंकि उनको सबसे ज़्यादा खतरा है। तो साथ ही अब जिला प्रशासन की तरफ से जो अलग-अलग स्थानों पर कंटेनमेंट जोन घोषित किए हैं, वहां पर उनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के आधार पर लगातार सैंपलिंग की जा रही है। पहले जो कंटेनमेंट जोन थे, चाहे वो खटावली कंटेनमेंट जोन हो या रतनथल का हो या मायण गांव का हो या फिर आ, माजरा भालकी का, तो सभी कंटेनमेंट जोन आ, में जिला प्रशासन ने उन गांवों को सील किया हुआ है और वहां के जो ग्रामीण हैं उनकी बाकायदा स्क्रीनिंग कराकर आ, उनके जो कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के आधार पर उनकी सैंपलिंग की जा रही है। और जो बीकानेर गांव से जो नए जो मामले सामने आए हैं उनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के आधार पर भी पा, आ, जो पांच नए मामले सामने आए उनकी कॉन्टैक्ट हिस्ट्री के आधार पर भी 16 नए सैंपल लिए गए हैं, जिनकी रिपोर्ट जल्द आ जाएगी। साथ ही जो सी I S F के जो जवान थे, वो जवान हालांकि उनकी बटालियन उनको ले गई, लेकिन जिस घर में वो ठहरे थे उस घर से भी तीन लोगों के सैंपल लिए गए हैं, जिसकी रिपोर्ट भी आना अभी बाकी है। जिला प्रशासन बार-बार लोगों से अपील कर रहा है कि कोरोना की चैन को तोड़ने के लिए जनता सहयोग करे, क्योंकि जनता के सहयोग से ही कोरोना की चैन को तोड़ा जा सकता है। इसलिए जो प्रशासन की तरफ से, सरकार की तरफ से जो गाइडलाइन जारी की जाती है उसका पालन करें ताकि कोरोना की चैन को तोड़ा जा सके।